तो हेलो Namskar dosto, मैं समीर आप सभी के अपने ही YouTube channel digital power में हार्दिक स्वागत करता हूं। फ्रेंड्स, इस वीडियो में एक नए रिक्रूटमेंट लेकर हम साम, आपके सामने हाजिर हो गए हैं जो निकल के आ रहा है बिहार पुलिस। जी फ्रेंड्स, बिहार पुलिस के तरफ से आ रहा है और इसमें टोटल नंबर की वैकेंसी बात कर ले तो इसमें नंबर ऑफ वैकेंसी बहुत ही ज़्यादा है, यानी आठ हज़ार चार सौ पंद्रह पोस्ट पे आपको बहाली किया जाएगा आज ही, यानी आज ग्यारह। देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे हम आपको बता दें कि आज ग्यारह ग्यारह दो हज़ार बीस को वेबसाइट पे अपडेट किया गया है और ये वैकेंसी आप कैसे देख सकते हैं, इसका ऑफिशियल जो नोटिफिकेशन है वो आपका नोटिफिकेशन आप कैसे डाउनलोड कर सकते हैं ये मैं आपको बताने वाला हूँ। और इसमें योग्यता क्या है, कितना फी पेमेंट लगेगा, कैसे ऑनलाइन अप्लाई कीजिएगा और कब से ऑनलाइन अप्लाई कीजिएगा, ये भी आपको इस वीडियो में बताने वाले हैं। तो फ्रेंड्स, यहाँ पे आपको अपना मोबाइल का क्रोम ब्राउजर ओपन करना है और ओपन करने के बाद आपको यहाँ पे टाइप कर देना है C S B C. C S B C type करने के बाद आपको सर्च इंजन पे क्लिक कर देना है। क्लिक करते ही आपके सामने यहाँ पे कुछ इस तरह से इसका ऑफिशियल वेबसाइट ओपन होगा। यहाँ पे आपको इस वेबसाइट पे क्लिक कर देना है। आप चाहे तो इसका लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, डायरेक्ट इस वेबसाइट पे विजिट आप कर सकते हैं। यहाँ पे जैसे ही क्लिक कीजिएगा आप इसके ऑफिशियल वेबसाइट यहाँ पे central selection board of constable के ऑफिशियल वेबसाइट पे आप आ जाइएगा। नीचे स्क्रॉल करिएगा तो यहाँ पे आज के डेट में देखिएगा फ्रेंड्स, यहाँ पे आज ग्यारह ग्यारह दो हज़ार उन्नीस यहाँ पे नहीं होना चाहिए, यहाँ पे दो हज़ार बीस होना चाहिए। वो मिस्टेक से हो गया है, हो सकता है इसको सुधार दिया जाएगा। यहाँ पे देखिए फ्रेंड्स, अब आपको यहाँ इस वेबसाइट पे आना है और यहाँ पे क्लिक कर देना है। देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे जैसा कि आप देख सकते हैं, यहाँ पे एडवर्टाइजमेंट नंबर चार सॉरी फ्रेंड्स जीरो पाँच दो हज़ार बीस और यहाँ पे देखिए फ्रेंड्स जो पोस्ट है वो कांस्टेबल इन बिहार पुलिस में आपको है। यहाँ पे आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करते हैं इसका जो ऑफिशियल यहाँ पे देख सकते हैं नोटिफिकेशन डाउनलोड हो जाएगा। जैसे ही ऑफिशियल नोटिफिकेशन डाउनलोड होगा इसका कुछ लुक इस तरह आपको देखने को मिलेगा। यहाँ पे आपको देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे भी मेंशन किया गया है कि यहाँ पे जो वेबसाइट है आपको ऑफिशियल वेबसाइट यहाँ पे बताया गया है और यहाँ पे बताया गया है कि बिहार पुलिस, सैन्य पुलिस, यहाँ पे विशेषीकृत इंडियन रिजर्व वाहिनी यहाँ पे देख सकते हैं फ्रेंड्स। और यहाँ पे ऑनलाइन अप्लाई करने की तिथि भी बताया गया है कि चौदह बारह दो हज़ार बीस अंतिम तिथि यहाँ पे मेंशन किया गया है कि इसकी अंतिम तिथि चौदह बारह दो हज़ार बीस तक आप ऑनलाइन अप्लाई कर सकते हैं। अब बताते हैं फ्रेंड्स कि आपका जो है इसका डेट ऑनलाइन अप्लाई करने का डेट कब तक है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं, सबसे पहले इसका पद की बात कर ले तो पद का जो होगा वो सिपाही पद होगा। सैलरी मिलेगी आपको इक्कीस हज़ार सात सौ से उनहत्तर हज़ार एक सौ तक। और यहाँ पे बात कर लेते हैं फ्रेंड्स, यहाँ पे आप देख लीजिएगा रिक्तियों की संख्या, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं रिक्तियों की जो संख्या है यहाँ पे आठ हज़ार चार सौ पंद्रह रिक्ति है। और यहाँ पे देखिए फ्रेंड्स जो डेट यहाँ पे बताया गया है वो आपको है देखिए फ्रेंड्स तेरह ग्यारह दो हज़ार बीस, यानी आपको शुक्रवार से इसकी ऑनलाइन अप्लाई शुरू कर दी।
जाएगी। इसके जो मेन मेन पॉइंट है वो आपको बता देते हैं। योग्यता क्या होना चाहिए, तो इसके लिए योग्यता फ्रेंड्स हम आपको बता, चलिए मैं आपको देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे योग्यता जो आपको इंटरमीडिएट, देखिए फ्रेंड्स परीक्षा समिति इंटरमीडिएट अथवा समकक्ष स्तर पर होगा, यानी आपको जो क्वेश्चन होंगे कुल सौ प्रश्न होंगे और ऑब्जेक्टिव टाइप के होंगे और आपको यहाँ पे दो घंटों का समय दिया जाएगा। यहाँ पे जैसे कि आप देख सकते हैं आपकी इसमें योग्य, देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे अभ्यर्थियों शैक्षणिक योग्यता, तो शैक्षणिक योग्यता इसके लिए यहाँ पे आपका इंटरमीडिएट उत्तीर्ण होना अनिवार्य रखा गया है। या अगर आप अदर बोर्ड है, मदरसा बोर्ड से हैं तो आपको मौलवी प्रमाण पत्र होना चाहिए। अगर आप संस्कृत बोर्ड से हैं तो आपको यहाँ पे देखिए फ्रेंड्स शास्त्री, निर्गत शास्त्री आपका सर्टिफिकेट आपके पास होना चाहिए अथवा आचार्य का सर्टिफिकेट आपके पास होना चाहिए। अब यहाँ पे देख लीजिए फ्रेंड्स आपके पास उम्र सीमा कितना होना चाहिए, तो यहाँ पे देख सकते हैं फ्रेंड्स जो जनरल कैटेगरी की अनरिजर्व की जो पुरुष और महिलाओं के देखिए फ्रेंड्स न्यूनतम अठारह वर्ष और अधिकतम यहाँ पे आपको पच्चीस वर्ष होना चाहिए। ठीक है फ्रेंड्स, उसके बाद यहाँ पे देख सकते हैं पिछड़ा वर्ग या अत्यंत पिछड़ा वर्ग के लिए यहाँ पे देख सकते हैं न्यूनतम अट्ठारह वर्ष और अधिकतम उम्र आपको सत्ताईस वर्ष होनी चाहिए। उस तरह यहाँ पे आप देख सकते हैं पिछड़े वर्ग की जो महिला होगी उनकी अधिकतम उम्र न्यूनतम उम्र अठारह वर्ष और अधिकतम उम्र आपको अट्ठाईस वर्ष रखा गया है। ठीक है फ्रेंड्स, उसी तरह आप अपना उम्र देख सकते हैं, यहाँ पे सभी डिटेल्स आपको दिया गया है। यहाँ पे आप बात करते हैं ऊंचाई की, तो इसके लिए आपको हाइट के देखिए फ्रेंड्स आपके जो अनरिजर्व की होंगे एक सौ पैंसठ सेंटीमीटर उनकी होना चाहिए। अगर अत्यंत पिछड़ा वर्ग के लिए है तो उसके लिए यहाँ पे देख सकते हैं फ्रेंड्स एक सौ साठ सेंटीमीटर रखा गया है। यहाँ पे देख सकते हैं फ्रेंड्स जो अनुसूचित जाति जनजाति के हैं उनको भी एक सौ साठ सेंटीमीटर का हाइट आपको रखा गया है। और यहाँ पे आप देख सकते हैं जो पुरुष से ही गोरखा के लिए उनके भी एक सौ साठ और यहाँ पे न्यूनतम वर्ग जो महिला होंगे उनको एक सौ पचपन सेंटीमीटर यहाँ का हाइट रखा गया है। अब नीचे स्क्रॉल करते हैं तो यहाँ पे देख सकते हैं फ्रेंड्स इसके लिए आपको सीना इक्कीस इक्यासी बिना फुलाए हुए और फुला के आपको छियासी कर देना है। ये सब नॉर्मल बात है। अब आते हैं मेन पॉइंट, यहाँ जो आपको एग्जाम होगा देखिए फ्रेंड्स आपका जो एग्जाम होगा ओ एम आर सीट पे होगा, यानी आपका जो एग्जाम होगा वो ऑफलाइन में होगा और दो पालियों में आपकी परीक्षा ली जाएगी। और एक और बात यहाँ फ्रेंड्स जो हर परीक्षा में यहाँ पे आपको देखने को मिलती है, यहाँ पे देख लीजिए फ्रेंड्स वही बात यहाँ पे भी मेंशन किया गया है कि लिखित परीक्षा में तीस परसेंट प्रतिशत से कम प्राप्त करने वाले अभ्यर्थी की शारीरिक दक्षता परीक्षा के लिए असफल घोषित किया जाएगा। यानी आपका अगर तीस परसेंट से मार्क्स कम आता है तो आपको शारीरिक परीक्षा में भाग नहीं लिया जाएगा। बाकी सब तो बात हम कर चुके हैं फ्रेंड्स, लेकिन यहाँ पे आपको एक और बात हम बताना भूल गए कि यहाँ पे देख सकते हैं कैटेगरी वाइज आपका जो सीट है तो यहाँ पे जनरल वर्ग के लिए यहाँ पे आपको मिलेगा फ्रेंड्स तीन, सॉरी फ्रेंड्स यहाँ पे देख सकते हैं जनरल वर्ग के लिए यहाँ पे तीन हज़ार चार सौ नवासी, आर्थिक रूप से कमजोर के लिए आठ सौ बयालीस सीटें रिजर्व है। और यहाँ पे अनुसूचित, यहाँ पे देखिए फ्रेंड्स अनुसूचित जाति के लिए आपको तेरह सौ सात और अनुसूचित जनजाति के स्टूडेंटों के लिए यहाँ पे बिरासी सीटें रिजर्व रखा गया है। अत्यंत पिछड़ा वर्ग के जो स्टूडेंट होंगे उनके लिए यहाँ पे चौदह सौ सत्तर और पिछड़ा वर्ग के लिए यहाँ पे नौ सौ अस्सी, यानी पिछड़े वर्ग की जो महिला होंगी उनके लिए दो सौ पैंतालीस इतने सीट, यानी टोटल यहाँ आपको आठ हज़ार चार सौ पंद्रह पदों पर वैकेंसी लिया गया। एक बार और यहाँ पे हम रिपीट कर देते हैं फ्रेंड्स, यहाँ पे देख सकते हैं तेरह ग्यारह दो हज़ार बीस से आप ऑनलाइन अप्लाई कर सकते हैं। वेबसाइट यहाँ पे आप देख सकते हैं, इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहाँ से भी आप ऑनलाइन अप्लाई कर सकते हैं। अब यहाँ पे देखिए फ्रेंड्स, पेमेंट आपको कितनी करनी होगी, तो यहाँ पे ऑनलाइन आवेदन करने आवेदन पत्र का मूल्य यहाँ पे चार सौ पचास रुपये आपको पेमेंट करने होंगे। वहीं देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे बताया गया है कि अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति अभ्यर्थी की के लिए यहाँ पे आपको मात्र एक सौ बारह रुपये के पेमेंट करने होंगे। तो फ्रेंड्स, आपको जहाँ तक मुझे अनुमान है कि मैंने आपको पूरा डिटेल्स दे दिया है। यहाँ पे फ्रेंड्स पेमेंट करने का तरीका आप सभी को पता है कि आप पेमेंट करने के लिए नेट बैंकिंग, यहाँ पे डेबिट कार्ड, क्रेडिट कार्ड या नेट बैंकिंग का इस्तेमाल कर सकते हैं। यहाँ तक कि आप इंटरनेट बैंकिंग का इस्तेमाल करके आप या यूपीआई का भी आप इस्तेमाल कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, ये रहा आज का छोटा सा अपडेट। अब मिलते हैं जब हम फॉर्म फिलअप होगा उस समय आपको फॉर्म फिलअप करके बताएंगे कि आप कैसे फॉर्म फिलअप कर सकते हैं अपने मोबाइल फ़ोन से। जी फ्रेंड्स, यहाँ पे आप अपने मोबाइल फ़ोन से कैसे फॉर्म फिलअप कर सकते हैं ये भी आपको हम बताएंगे, स्टेप बाय स्टेप आपको हम करके दिखाएंगे, बताएंगे ही नहीं, आपको करके दिखाएंगे खुद का फॉर्म फिलअप करके कि कैसे ऑनलाइन अप्लाई किया जाता है। ऐसे यहाँ पे देख सकते हैं ऑनलाइन आवेदन करने की जो यहाँ पे तरीका बताया गया है आपके पास। यहाँ पे देख सकते हैं फ्रेंड्स, सबसे पहले आपको अपना मोबाइल नंबर, ईमेल आईडी आपके पास होना चाहिए अगर आप फॉर्म फिलअप कर रहे हैं तो। इस तरह आप कैसे फॉर्म फिलअप करेंगे मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगा। मिलते हैं फिर किसी नेक्स्ट वीडियो में। तो फ्रेंड्स, एक और बात यहाँ पे हम मिस कर रहे हैं, यहाँ पे देखिए फ्रेंड्स, आपको फोटो और सिग्नेचर आपको अपलोड करना होगा। आप अपने पूरा डॉक्यूमेंट्स यहाँ पे अगर आप देखना चाहते हैं कि आपके किस जिले में कितनी वैकेंसी है तो इसके लिए भी यहाँ पे आप देख सकते हैं। आपको यहाँ पे पूरा डिटेल्स आपके सामने रखा हुआ है कि कितना किस जिले में कितनी रिक्तियाँ बाकी है। ठीक है फ्रेंड्स, तो इस तरह आप देख सकते हैं। मिलता है नेक्स्ट वीडियो में, तब तक ले दीजिए इजाज़त। Thanks for watching.